Hello everyone, welcome to evergreen study. तो आज की वीडियो के अंदर हम ba programme semester 1 history की बुक की यूनिट 7 करने वाले हैं, the far south Tamilakam politic economic and society the Sangam age. तो बेसिकली जो हमारे chapter 7 है उसमें हम रीड करने वाले हैं हमारी जो साउथ इंडिया की history के बारे में कि हमारा जो साउथ इंडिया, इंडिया का जो साउथ वाला पोर्शन है उसमें जो इम्पोर्टेंट थ्री किंगडम्स उभर के आए, चोल, चेर, पांड्य, उसके बारे में हम रीड करेंगे कि जो तीनों किंगडम्स है उसमें पॉलिटिक किस तरीके से थी, इकोनॉमिक किस तरीके से थी और सोसाइटी में क्या-क्या चेंजेस हो रहे थे। और हम रीड करेंगे कि जो टाइम पीरियड है चोल, चेर, पांड्य, जब वो उभर के आए, ग्रो हुए जो किंगडम, उसको sangam age क्यों बोला जाता है। ये सारी चीज़ें हम इस चैप्टर में रीड करने वाले हैं। Let's start our video. तो जो हमारा, मैंने आपको बताया है कि जो हमारे थ्री किंगडम्स है, जो उसका टाइम पीरियड है उसको क्या बोला जाता है, sangam age बोला जाता है। क्यों बोला जाता है ये देखते हैं पहले, ठीक है। जो पीरियड है कौन सा, जो मैं आपको बता रही हूँ, थर्ड सेंचुरी बीसी से लेकर थ्री सेंचुरी एडी का जो टाइम पीरियड है उसको sangam age बोला जाता है। क्यों बोला जाता है ये देखते हैं। तो क्या है, संगम का मतलब होता है मेल मिलाप करना। तो क्या है, जो साउथ इंडिया में जब साउथ इंडिया की history लिखी जा रही थी, जो हमारे पोइट थे, जो हमारे प्रीस्ट ऋषि मुनि होते थे ना, वो मीटिंग करते थे। और जो मीटिंग करते वक्त जो चीज़ें लिखते थे, जो बड़ी-बड़ी अकेडमी होती थी ना, उनमें आके वो लिखा करते थे। और वो लिखते थे ना जो चीज़ों को, वो संगम मेल मिलाप करके ही लिख रहे हैं सब कुछ। तो उसी पीरियड को संगम पीरियड बोला गया, क्योंकि वो उस समय history लिख रहे थे और सब मिलकर लिख रहे थे, इसलिए उसको संगम पीरियड बोला गया। संगम का मतलब भी होता है एक बड़ी सी अकेडमी जहाँ पर बहुत सारे लोगों का आना और कुछ चीज़ों का लिखा जाना। तो इसलिए थ्री सेंचुरी बीसी से लेकर थर्ड सेंचुरी एडी का जो टाइम पीरियड है उसको संगम पीरियड बोला गया, ठीक है। तो हम, मैंने आपको बताया कि हम थ्री किंगडम्स के बारे में रीड करने वाले, चोल, चेर, पांड्य। तो जो तीन, तीन मीटिंग हुई थी, थ्री संगम्स हुए थे बेसिकली, जो पोइट और प्रीस्टों ने मतलब अटेंड किए थे, तो वो तीनों ही मीटिंग कहाँ पर हुई थी, जो हमारे पांडव किंग, मैंने बताया ना थ्री किंगडम्स है, एक चोल, चेर, पांडव, तो तीनों ही संगम कहाँ पर हुए, पांडव किंग में, पांडव किंग की राजधानी में हुए और सिटीज़ में हुए थे, ठीक है। अब रीड करेंगे धीरे धीरे, आपको अच्छी तरीके से चैप्टर समझ में आएगा। और जो उनकी लिटरेचर था वो द्रविड़ लैंग्वेज में था, ठीक है। जो तीन, जो जितनी भी बुक्स लिखी गई उस टाइम पीरियड में वो द्रविड़ लिटरेचर में था, ठीक है। अकॉर्डिंग टू तमिल लेजेंड, जो तमिल, बहुत सारे तमिल लेजेंड हुए, उन्होंने बताया है कि कुल थ्री संगम्स हुए, जो चोल, चेर, पांडव है, उन्होंने बहुत सारे जो पोइट प्रीस्ट आए, उन्होंने खाली तीन ही क्या करे थे, थ्री संगम्स करे, थ्री मीटिंग्स करी थी, जिनको हम किस नाम से बोला जाता है, मुचुंगम के नाम से बोला जाता है, ठीक है।
तो मैंने बताया थ्री संगम्स हुए। फर्स्ट संगम कहाँ हुआ था, मतलब कि चोल चेर पांड्या के जो पोइट हुए, बड़े बड़े पोइट प्रीस्ट हुए, ऋषि मुनि हुए, हमारे राजा वगैरह हुए, वो सब आते थे। तो फर्स्ट संगम कहाँ पर हुआ था, ये मदुरई में हुआ था, जो पांडव किंग की कैपिटल थी। तो ये माना जाता है जो फर्स्ट संगम जहाँ पर हुआ था मदुरई में हुआ था। तो उस समय ना जो लिटरेचर वर्क है नहीं मिला था। फर्स्ट संगम जब हुआ था उसमें कोई लिटरेचर वर्क हमें नहीं मिला। ऐसा माना जाता है कि जो फर्स्ट संगम जहाँ पर हुआ था वहाँ पर सिर्फ गॉड और जो ऋषि मुनि हुए ना वही आए थे और उन्होंने कुछ लिखा दस्तावेज हमें नहीं मिला है फर्स्ट संगम का। तो फर्स्ट संगम ऐसे ही था जिसमें कि देवी देवता ने खुद अटेंड किया था, बड़े बड़े ऋषि मुनियों ने करा था। तो हमारा फर्स्ट संगम का कोई भी लिटरेचर वर्क हमें नहीं मिलता है, ठीक है। सेकंड संगम कहाँ हुआ था, ये कपाडनपुरम में हुआ था, जि, जिसका एक ही सर्वाइवल डॉक्यूमेंट हमें मिलता है वो तोलकापियम, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, फर्स्ट संगम कहाँ हुआ, मदुरई में हुआ। सेकंड कपाडमपुरम में हुआ, जिसमें कि हमारा फर्स्ट एविडेंस मिला लिखा हुआ दस, क्योंकि हम जो वर्ल्ड की history हुई, इंडिया की history हुई, हम ज़्यादातर किस पे डिपेंड रहते हैं, हमारे लिखा हुए दस्तावेज, क्योंकि लिखे हुए जो दस्तावेज, लिखे हुए जो दस्तावेज होते हैं वो हमें एक्यूरेट सब कुछ बता देते हैं। तो हमारा सेकंड जो संगम हुआ ना, सेकंड संगम में पहली लिखी हुई हमें बुक मिली वो है तोलकापियम। सेकंड संगम में क्या लिखी गई थी, तोलकापियम एक बुक है जो तमिल ग्रामर करके है, उसमें हमें पता चलता है कि सोसाइटी में क्या चेंजेस हो रहे थे, पॉलिटिक किस तरीके से थी। तो सेकंड संगम का जो फर्स्ट हमें डॉक्यूमेंट मिला वो तोलकापियम है। मतलब साउथ इंडिया की history सबसे ज़्यादा कौन बताता है, तोलकापियम, जो कि सबसे पुराना है, ठीक है। वो हमें बताता है कि तमिल जो हमारे किस प्रकार से जो तीनों किंगडम्स में किस प्रकार से सोसाइटी में था, इकोनॉमी किस तरीके से, लोग किस तरीके का रिलीजन अपनाते थे, सब कुछ हमें तोलकापियम की मदद से पता चला। जो थर्ड संगम है ये भी मदुरई में ही हुआ था, जिसमें हमें बहुत सारे लिटरेचर वर्क लिखे गए थे, जो कि गो हमारे किसने लिखे थे, पोइट्स वगैरह ने लिखे थे, ठीक है। तो थ्री संगम्स के बारे में पता चला कि तीनों संगम्स कहाँ हुए। संगम्स का मतलब ही क्या होता है, मीटिंग करना। जो बड़ी बड़ी अकेडमी होती थी जहाँ पर पोइट वगैरह आए और उन्होंने क्या है, जो हमारे साउथ इंडिया की history है उसके बारे में उन्होंने लिखा, ठीक है। पहला जो संगम हुआ उसमें हमें कोई भी लिटरेचर वर्क नहीं मिला, लेकिन जो दो संगम्स हुए उनमें हमें बहुत सारे लिटरेचर वर्क मिले। फर्स्ट जो फर्स्ट में नहीं मिला, सेकंड में हमने एक ही देखा और थर्ड में बहुत सारे मिले, वो हम रीड करते हैं, ठीक है। अब संगम लिटरेचर, संगम लिटरेचर के बारे में जानने वाले हैं। दिस संगम लिटरेचर इंक्लूडिंग क्या क्या है, तोलकापियम है, इट्टू टोगई है, पट्टू पट्टू है। तो बहुत सारे लिटरेचर वर्क हमें मिलते हैं sangam age से, मतलब sangam age में लिखे गए, ठीक है। तो एक है तोलकापियम, एक है इट्टू टोगई, एक है पट्टू पट्टू और दो एपिक। वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो मैंने नाम लिखे ना बेसिकली ये आप याद कर लेना, ईजी हैं थोड़े बहुत, थोड़े डिफिकल्ट भी लग रहे होंगे, लेकिन एक बार आप पढ़ोगे तो आपको ईजी लगेंगे, ठीक है।
तो क्या क्या है तोलकाप्पियम, जस्ट मैंने आपको बता दिया, फर्स्ट अर्लीस्ट डॉक्यूमेंट है हमारे जो तमिल की लिटरेचर का पाना, जो कि हमें तमिल ग्रामर करके बोला, जैसे कि हमारी हिंदी ग्रामर होती है, इंग्लिश ग्रामर होती है, वही हमारे साउथ इंडियन की जो ग्रामर है वो क्या है, तोलकाप्पियम है, जो कि हमें किसके बारे में बताती है, जो थर्ड सेंचुरी एडी से लेकर थर्ड सेंचुरी बीसी का जो टाइम पीरियड है, वहाँ में वहाँ की पॉलिटिक क्या थी, इकोनॉमिक कंडीशन क्या थी, सोसाइटी में क्या चेंजेस हो रहा था, वो तोलकाप्पियम बताती है। और भी बुक्स बताते हैं, लेकिन हमारे जो सबसे पुराना जो डॉक्यूमेंट है वो तोलकाप्पियम है, समझ में है। और दो एपिक हैं हमारी, एक है शिलापट्टिकरम और एक है मणिमेघलाई। अब एपिक होते हैं जैसे स्टोरी वगैरह होती है ना वैसी, ठीक है। और एक इटुट हो गई जिसमें एट सॉन्ग्स होते हैं वो लिखे गए थे, एट वर्क लिखे गए थे, और पट्टू पट्टू में दस लिखे गए थे, ठीक है। अब शिलापट्टिकरम और मणिमेघलाई दो स्टोरी हैं, वो आपको मैं अच्छी तरीके से रीड करा रही हूँ, आप अच्छी तरीके से ध्यान से सुनना, ठीक है। जो शिलापट्टिकरम जो स्टोरी है ये किसने लिखी है, एंगो एडिगल ने लिखी है हमारी शिलापट्टिकरम। तो ये स्टोरी क्या है ये रीड करते हैं, ठीक है। तो क्या है, एक हस्बैंड का नाम होता है कोवलन, क्या हस्बैंड का नाम कोवलन है, एंड उसकी जो वाइफ है उसका नाम कनगी है, ठीक है। तो ये दोनों ना खुशी खुशी अपना जीवन व्यतीत कर रहे होते हैं कि जो कोवलन होते हैं ये एक राज दरबार में जाते हैं और वहाँ पर एक डांसर होती है, नाम होता है उसका माधवी, तो उनसे उनका अट्रैक्शन हो जाता है और क्या है, कोवलन और माधवी शादी कर लेते हैं बेसिकली। और क्या करते हैं, कोवलन अपनी जो फर्स्ट वाइफ है इसको छोड़ देते हैं, जिसके बाद जो को कोवलन होते हैं और माधवी की शादी हो जाती है और उनका एक एक लड़की भी होती है मणि मेघलाई करके, तो आपको पता होना चाहिए इनकी डॉटर होती है एक। एक और स्टोरी होती है उसमें मैं आपको बताती हूँ। तो इतना आपको पता चला कि इसका अट्रैक्शन माधवी के साथ हो जाता है कोवलन का, और इनकी एक डॉटर होती है मणि मेघलाई, ठीक है। तो बाद में कोवलन और माधवी अच्छी तरीके से जीवन व्यतीत कर रहे होते हैं कि कोवलन को दिमाग में आता है कि मैंने अपनी वाइफ के साथ बुरा किया, और वो क्या कर देते हैं, माधवी को छोड़कर जो कनगी के पास वापस आ जाते हैं, ठीक है। तो दोबारा से कोवलन और जो कनगी है वो अच्छी तरीके से जीवन व्यतीत कर रहे होते हैं। तो एक दिन क्या होता है, जो कनगी होती है और जो कोवलन होते हैं उनकी जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो जो कनगी होती है वो क्या बोलती है अपने पति से, कोवलन से, कि क्या करो, जो मेरी पायल है जो क्या करो उसको ज्वेलर्स के पास रख के आ जाओ, कुछ पैसे मिल जाएंगे और हमारी जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो थोड़ी बहुत ठीक हो जाएगी। तो उसी टाइम क्या होता है, वहाँ के जो राजा होते हैं उनकी जो वाइफ होती है उसके भी जो पायल है वो गायब हो चुकी होती है, जो कि सेम किससे मिलती जुलती थी, कनगी से मिलती जुलती थी। तो क्या करते हैं, जो कोवलन को ना राज दरबारी उठा के ले जाते हैं, क्योंकि उनको शक होता है कि कोवलन ने ज्वेलर्स के पास क्या उसकी पायल बेची है, ज़रूर वो पायल किसकी होगी, रानी की होगी, ठीक है। तो कोवलन को क्या कर देते हैं, राज दरबार में ले जाकर डेथ की सज़ा सुना देते हैं, जिसके बाद जो कनगी होती है, जो पांडव किंग में होता है ना सब कुछ सारा काम ये, तो पांडव किंग की पूरी राजधानी को मतलब श्राप दे देती है और श्राप देने के बाद जो पांडव किंग की जो पूरी प्रजा होती है वो आग से जल जाती है। समझ में आया? शिला पडिक्रम क्या एक स्टोरी है जिसमें कि एक पतिव्रता दिखाई गई है कि अपने पति के ऊपर उन्होंने किस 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 प्रकार से विश्वास था और पूरा श्राप के कारण क्या कर देते हैं, वो पूरी पांडव किंग की पूरी सोसाइटी है, पूरा राज दरबार है, पूरा किंगडम है, वो जला देती है। समझ में आया? थोड़ी इजी स्टोरी आप अच्छी तरीके से मेंशन भी कर सकते हो, ठीक है। सेकंड स्टोरी मैंने आपको बताई मणि मेघलई है, तो शिला पडिक्रम अच्छी तरीके से समझ में आ गई। अब सेकंड स्टोरी है हमारी मणि मेघलई करके, जो कि सतली सत्यनार ने लिखी है। तो ये स्टोरी किस तरीके से ये रीड करते हैं, जस्ट लाइक मैंने आपको बताया था कि कोवलन और माधवी की एक डॉटर होती है, उसका नाम क्या होता है, मणि मेघलई होता है। तो वो मणि मेघलई वही लड़की है जो हम स्टोरी अब रीड करने वाले हैं। तो मणि मेघलई है वो अपना जीवन अच्छी तरीके से व्यतीत कर रही होती है। वो एक क्या होती है, ब्राह्मण, वो क्या होती है, एक बुद्धिस्ट नन होती है, मतलब एक भिक्खुनी होती है, बौद्ध धर्म उन्होंने अपना रखा होता है। तो एक chola रूलर्स होते हैं जो कि अट्रैक्शन किसके साथ हो जाता है उनका, मणि मेघलई। लेकिन मणि मेघलई उसको छोड़ देते हैं। क्यों छोड़ देते हैं? बिकॉज वो एक बौद्ध धर्म अपना लिया और वो सारी दुनिया से अलग रहना चाहती है, ठीक है। तो ये स्टोरी इस तरीके से थी, ठीक है। तो ये दो स्टोरी तो हमें किस तरीके से मतलब उस सोसाइटी के बारे में बता रही है कि आ, किस तरीके से पतिव्रता के बारे में बताया, राजा वगैरह के बारे में बताया, सोसाइटी में पोइम्स वगैरह लिखी जा रही थी, तो ये सारी हमें स्टोरीज ये बता रही हैं, ठीक है। अदर सोर्सेज देखते हैं जो कि हमें किसके बारे में, संगम पीरियड के बारे में बता रहे हैं। तो बहुत सारे जो जैसे मेगस्थनीज है, उन्होंने उनकी बुक से हमें मिलता है, स्टारबो, पेलेनी, टोलमी, इनकी बुक से हमें पता चलता है कि क्या है जो संगम पीरियड में लोग क्या ट्रेड भी करते थे वेस्ट एंड साउथ इंडिया में, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं। और जो हमारे अशोक का है, अशोक के द्वारा जो हमने देखा था हमारे मौर्यन एम्पायर वाले चैप्टर में कि किस प्रकार से जो अशोक के इंस्क्रिप्शन हमें बहुत सारे हेल्प करते हैं, तो उस तरीके से अशोक के इंस्क्रिप्शन से हमें चोल, चेर, पांडव रूलर्स के बारे में भी पता चलता है, ठीक है। अब हम संगम पीरियड में किस प्रकार की पॉलिटिक थी ये देखते हैं। तो बेसिकली हमें पॉलिटिक में चोल, चेर, पांडव को ही पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। एक एक चोल को पढ़ते हैं, चेरा को पढ़ते हैं और पांडव को पढ़ते हैं। तो हमारा फर्स्ट आता है चेरा। तो जो चेरा कंट्रोल, जो चेरा रूलर्स थे वो कंट्रोल कहाँ पर था उनका एरिया, तो केरला और कोंगू रीजन है, वहाँ पर वो क्या करते थे, राज करते थे। कौन? चेरा रूलर्स, ठीक है।
तो उनकी जो कैपिटल थी चेरा रूलर्स की वो वज्जी थी और जैसे वेस्ट कोस्ट का मंसूरी और टोंडी रीजन पर भी वो कंट्रोल करते थे, बंदरगाह था बेसिकली, वहाँ पर ट्रेड व्रेड होता था। वज्जी उनकी कैपिटल थी और मंसूरी और टोंडा पर भी वो कंट्रोल करते थे जहाँ पर ट्रेड होता था चेरा रूलर्स, ठीक है। तो क्या है, अलग अलग जो किंगडम हम रीड कर रहे हैं तो सभी का एक एम्बलम होता है, मतलब चिन्ह होता है। तो चेरा रूलर्स का क्या एम्बलम है, बो एंड एरो है, ठीक है। तो एक क्या है, पुगलूर करके एक इंस्क्रिप्शन है, क्या है, एक पुगलूर करके इंस्क्रिप्शन है जो कि फर्स्ट सेंचुरी एडी में लिखा गया। तो वो हमें किसके बारे में बताता है, ये चेरा रूलर्स के बारे में बताता है। चेरा रूलर्स की थ्री जनरेशन के बारे में हमें पूरी इंफॉर्मेशन कौन देता है, जो पुगलूर करके इंस्क्रिप्शन है वो देता है, ठीक है। दी चेरा आउंड, जो चेरा रूलर्स हैं वो क्या करते थे, वो ट्रेड करते थे। किसके साथ ट्रेड करते थे, रोमन्स के साथ ट्रेड करा करते थे। तो आपको पता चल रहा है कि जो ट्रेड है वो इंडिया इंडिया तक सीमित ना रहकर अदर कंट्रीज में भी ट्रेड करा करते थे किंगडम में, ठीक है। जो चेरा रूलर्स है ये रोमन से ट्रेड करते थे और उन्होंने वहाँ पर जाके क्या बनवाया था, ऑगस्टस का टेम्पल भी बनवाया था, ठीक है। जो चेरा रूलर्स हैं उनकी जो उनका एक ग्रेट रूलर कौन है, सेंगुटवन है, जिसे रेड चेरा और गुड चेरा के, चेरा के नाम से जाना जाता है। और उनका जो टाइम पीरियड है ये सेकंड सेंचुरी एडी बताया गया है, ठीक है। तो इनकी जो ऐसे बताया गया है, जो सेंगुटवन है, जो रेड चेरा गुड चेरा है, उनकी मिलिट्री अचीवमेंट बहुत अच्छी है। ये हमें किससे पता चला, जो शिला पडिक्रम जो बुक है उनसे पता चला है कि उन्होंने क्या है, हिमालय से लेकर क्या है नॉर्थ रूलर तक भी उन्होंने हरा रखा था चेरा रूलर्स के। किस रूलर ने, सेंगुटवन ने, ठीक है। और जो सेंगुटवन है उन्होंने क्या कराया था, उन-, उन्होंने जो कनगी है मैंने बताया था, जिन्होंने अपने पति के लिए क्या कर दी थी, पूरी प्र-, पूरा किंगडम को ही आग से जला दिया था, श्राप दे दिया था, ठीक है, क्योंकि उनके पति ने कुछ नहीं किया था। तो उनको वहाँ पर चेरा रूलर्स ने क्या करा था, सेंगुटवन ने क्या करा था, उनकी पूजा के लिए लोगों को बोला था कि देखो कितनी अच्छी पत्नी है, ठीक है। उन्होंने अपने पति पर विश्वास रखा और उनके पति वापस आए, ठीक है। ये सारी बातें बताते हैं, ठीक है। इतने उन्होंने ये वहाँ पर आज तक कनगी की पूजा होती है हमारे साउथ इंडिया में, ठीक है। ही वॉज द फर्स्ट, ये फर्स्ट हमारे फर्स्ट ऐसे राजा थे जिन्होंने क्या करा था, जो चाइना में, चाइना में अपने राजदूत भेजे थे, ठीक है। अब chola के बारे में रीड करते हैं। जो chola है वो कंट्रोल करते थे centre and northern part of Tamil Nadu, जो तमिलनाडु का साउथर्न एंड नॉर्थन पार्ट पे वो क्या करते थे, कंट्रोल करते थे। The core area of rule was Kaveri delta, जो क्या है ज़्यादातर जो एरिया देखा जाए तो कावेरी डेल्टा से होता हुआ वो राज करते थे, जिसे बाद में जाकर किस नाम से जाना गया, चोल मंडलम के नाम से जाना गया, ठीक है। दी Their capital, जो उनकी कैपिटल थी ये उरेयूर करके है, ठीक है। एंड पुहार और Kaveri Patna was alternative royal residence. तो क्या बताया गया, जो उनकी कैपिटल तो उरेयूर थी, लेकिन जो पुहार और कावेरी पट्टनम जो जगह है वहाँ पर भी वो रहा करते थे, राजशाही महल थे वहाँ पर भी, ठीक है। और मैंने बताया था हर एक किंगडम का एक एम्बलम होता था, तो उसी तरीके से जो chola रूलर थे उनका एम्बलम क्या था, टाइगर था, ठीक है। उनकी जो नेवी थी chola रूलर्स की वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव थी। एंड जो उनका जो इम्पोर्टेंट राजा था ये करिकाल थे, कौन थे, करिकाला थे, ठीक है, समझ में आया। और अब क्या है, जो उनकी मिलिट्री के बारे में हमें कैसे पता चलता है, तो एक पटनी पल पटना पपलाई करके एक बहुत सारी एपिक है, उनसे हमें उनकी मिलिट्री के बारे में, उनकी लाइफ के बारे में पता चलता है, ठीक है। उसमें क्या बताया गया, मैनी संगम पोइम, बहुत सारी जो संगम पोइम है उनसे भी बताया गया है कि जो chola रूलर के क्या है, करिकाल जो रूलर है उन्होंने क्या चेरा, पांडव और बहुत सारे इलेवन छोटे मोटे राजाओं को भी हराया था, ठीक है। ट्रेड एंड कॉमर्शियल, जो उनका ट्रेड और कमर्शियल एक्टिविटीज़ थी वो बहुत ज़्यादा फैली हुई थी, वो अदर कंट्री से भी ट्रेड करते थे। He found the port city of Puhar, उन्होंने क्या करा था, जो सिटी पुहार है उनको, जो बंदरगाह है उनको पाया था और वहाँ से वो ट्रेड करते थे chola रूलर्स, ठीक है। अब पांडव रूलर्स के बारे में रीड करते हैं। जो पांडव रूलर है वो मदुरई में राज करते हैं, जस्ट लाइक उनकी कैपिटल थी, ठीक है। जो क्या बता, कोरकाई है वो मेन पोर्ट था पांडव किंग का, जो कि लोकेटेड था कहाँ पर, बे ऑफ बंगाल के नज़दीक था। और वहाँ पर क्या करते थे वो, वो फेमस था जो फ़िश होते हैं ना, फ़िश के जो आ, मतलब जो मनके वगैरह बनाना, वो चंक डाइविंग, उसके लिए फेमस था, ठीक है। और जो पांडव किंग है उनका जो एम्बलम था ये फ़िश था, क्योंकि वहाँ पर फ़िश बहुत बड़ी मात्रा में होती थी, जो मनके वगैरह बहुत बड़ी मात्रा में होते थे, तो उनका एम्बलम भी क्या था, फ़िश ही था। They patronise the Tamil Sangam and facilitate the complication of the Sangam poem. मतलब कि जो मैंने बताया था कि जो सारे तीनों ही संगम कहाँ हुए थे, मतलब तीनों ही मीटिंग कहाँ पर हुई थी, जहाँ पर लिटरेचर वर्क लिखा गया, फर्स्ट में नहीं मिला, दोनों में मिला है, तो वो तीनों ही संगम कहाँ हुए थे, पांडव किंग के सिटी में हुआ था, ठीक है। तो पांडव किंग की जो जगह है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, ठीक है। रूलर कीप ए रेगुलर आर्मी, और जो पांडव किंग के पास एक रेगुलर आर्मी होती थी और वो उनके पास जो मन के होते थे वो बड़ी मात्रा में दूसरी कंट्री जाया करते थे, ठीक है। सती प्रथा थी वहाँ पर, जो पति हैं जिनके पति मर जाते थे उन पत्नियों को साथ में ही जला दिया जाता था। ये सिस्टम था पांडव किंग में। कास्ट सिस्टम हमें देखने को मिला। वहाँ पर जो मूर्ति पूजन है वो होती थी, ठीक है। और विडो की जो सिचुएशन थी वो बहुत ज़्यादा बुरी थी, ठीक है। ये सब कुछ हमने देखने को मिला पांडव किंग की कैपिटल में और पांडव किंग की मतलब एरिया में, ठीक है, किंगडम में। They adopt the Vedic religion, तो वो सेक्रीफाइसेस करा करते थे पांडव किंग्स के अंदर, हमने ये देखने को मिला। लेकिन क्या होता है, जो पांडव किंग की किस प्रकार से डिक्लाइन होता है, तो एक ट्राइब होती है, क्या नाम होता है, काला बर्स करके एक ट्राइब होती है, वो आती है और धीरे धीरे जो पांडव किंग की जो पावर है वो वो डिक्लाइन होने लग जाती है, ठीक है। After the Sangam age, Sangam age के बाद क्या होते हैं, मोर देन सेंचुरी, बहुत सारी ये अपना सिग्निफिकेंट खो देते हैं और सिक्स सेंचुरी तक ये बिल्कुल ही एंड हो जाता है पांडव, ठीक है। अब संगम पॉलिटिक एंड एडमिनिस्ट्रेशन देखते हैं, ठीक है। During the Sangam period heredity monarch was a form of government. तो अब ना हम तीनों को अच्छी तरीके से रीड कर चुके हैं, तो किस तरीके की एडमिनिस्ट्रेशन था ये देखते हैं। ड्यूरिंग द sangam पीरियड, तो संगम पीरियड था वहाँ पर क्या था, हेरिडिटी मोनार्क। हेरिडिटी का मतलब क्या होता है, जैसे राजा का बेटा ही राजा बनेगा, तो इस तरीके की गवर्नमेंट में हमें देखने को मिला, ठीक है। तो हर एक क्या था किंगडम में क्या एम्बलम होता था, टाइगर chola का था, फिश पांडव्स की थी, और चेरा बो एंड एरो किसका था, cheras का था, ये हम देख चुके हैं। The king has assigned by a wide body of officials. क्या होता था, पांच काउंसिल होती थी, तो मिनिस्टर होता था, प्रीस्ट होता था, वो होते थे, मिलिट्री कमांडर्स होते थे, स्पाइस होते थे। ये पांच लोग होते थे जो पूरे अच्छी तरीके से किंगडम में चलाते थे, मतलब काम वगैरह चलाते थे। पांच लोग होते थे काउंसिल, ठीक है। इन पांच लोगों के अंडर ही काम होता था, ठीक है। दी मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन, तो हमने देखने को मिला चोल चेर पांडव में जो आर्मी थी वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव थी, रेगुलर आर्मी रखा करते थे वो, ठीक है। दी और मैंने बताया क्या होता था, जितने भी हम चैप्टर रीड करके आए, एंशिएंट चैप्टर हम रीड कर रहे हैं जो आपकी बुक्स में है, तो सबसे आपको ध्यान रखना जो रिवेन्यू होता था वो जनरेट दो तरीके से होता था। एक होता था लैंड रिवेन्यू होता था जो एग्रीकल्चर से मिलता था, तो एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके से चलता था, जो लैंड रिवेन्यू होता था एग्रीकल्चर से चलता था, लोग जो किसान है वो खेती करते थे और रिवेन्यू किसको देते थे, राजा, और राजा फिर लोग जो मिलिट्री में जो आर्मीज होती थी उनके रख रखाव के लिए उस पैसे को लगाता था, ठीक है। और फॉरेन ट्रेड भी होता था, जस्ट लाइक दूसरी कंट्री ट्रेड वगैरह हो रहा है तो उससे भी क्या है राजा वगैरह को मुनाफा होता था, ठीक है, इस यहाँ से भी पैसे आते थे, ठीक है। अब क्या है रॉयल रॉयल ट्रेजरी क्या होता था, मतलब कि जो ज़्यादातर पैसे कहाँ से आते थे, लैंड रिवेन्यू से होता था, फॉरेन ट्रेड होता था, और क्या होता था बूटी कैप्चर भी होता था। बूटी कैप्चर का मतलब क्या होता है, जैसे कि लूटा हुआ जो सामान होता है उससे भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता था चोल चेर पांडव्स को, ठीक है। और क्या होता था द रोड एंड हाईवे, जो रोड होते हैं हाईवेज होते हैं वहाँ पर रोबरी वगैरह होती रहती थी, स्मगलिंग होती रहती थी, तो उसके लिए क्या करते थे, जो गार्ड वगैरह तैनात रहते थे हमेशा, ठीक है। अब संगम की सोसाइटी के बारे में रीड करते हैं। तोलकाप्पियम, जो तोलकाप्पियम है, जो अर्लीस्ट एविडेंस हमारा तमिल, मतलब अर्लीस्ट एविडेंस है हमारे संगम पीरियड का चोल चेर पांडव के बारे में बताता है। तो उसमें हमें मेंशन किया गया है कि जो five fold division of land, land का पांच तरीके से डिवीजन था। अब लैंड का क्यों करने का तरीका, क्योंकि जो लैंड होता है जस्ट लाइक आप लैंड का डिवीज़न कर देते हो तो उसी से उतना ही मुनाफा होगा। जितनी अच्छी क्वालिटी की हमारी लैंड होगी उस व्यक्ति के पास उतना अच्छी क्वालिटी की लैंड है तो उसको उतना ही क्या रिवेन्यू देना पड़ता था। और वो पांच तरीके की लैंड थी। फर्स्ट क्या होती थी, खुरीजी, खुरीजी हाई जो हीली ट्रैक होते उनको बोला जाता था। दूसरी मुलई होती थी। तीसरी क्या होती थी? मुर्दम होती थी, जहाँ पर बिल्कुल एग्रीकल्चर होता था, पेस्टोरल होता था। जो मुलई होती थी वहाँ पर पेस्टोरल होता था। पेस्टोरल होता है जहाँ पर जो भेड़ बकरियों को चराया जाता है वो वाली लैंड, ठीक है। मुद्रई होता था जहाँ पर क्या होती थी? एग्रीकल्चर होती थी। नाइन्थ जो कोस्टल एरियाज होते थे वहाँ पर। और प्लाई होती प्लाई होती थी जहाँ पर डेजर्ट एरिया होता है, जहाँ पर खेती नामात्र होती थी। तो इस तरीके से लैंड का डिवीज़न था। जो खुरीजी होती थी यहाँ पर क्या होता है, हीली ट्रैक होता है, लोग जैसे आज भी सीढ़ी में खेती करते हैं ना, उस तरीके से होता था। लेकिन जो मुद्रम होते थे वहाँ पर अच्छी क्वालिटी की एग्रीकल्चर होती थी और वहाँ पर टैक्स भी ज़्यादा होता था, ठीक है। जो तोल का पीएम है उन्होंने उस बुक में मेंशन किया गया, जो अर्लीस्ट एविडेंस है हमारा हमारे संगम पीरियड का कि किस तरीके से था सोसाइटी में, तो उन्होंने बताया फोर कास्ट, मतलब सोसाइटी में कास्ट डिवीज़न थे चार प्रकार से, ठीक है। वो चार प्रकार से कैसे है, तो पहले क्या होती थी, पहली हो रही हो रही थी अरासर, अरासर करके जो थी पहली कास्ट जिसको रूलिंग क्लास होती थी, जहाँ पर राजा वगैरह होते थे। सेकंड सेकंड होती अनाथर, अनंथर क्या होती है अनंथर, जहाँ पर जो मिनिस्टर वगैरह वो होते थे, ठीक है। वेनिगर होते थे जहाँ पर जो लोग ट्रेड वगैरह करते थे, और वेलियार होते जो एग्रीकल्चर करते थे, थे। तो इस तरीके से कास्ट सिस्टम डिवाइड था, जैसे रूलिंग क्लास, मिनिस्टर, ट्रेड वगैरह करना और जो लोग एग्रीकल्चर करते थे, तो इस तरीके से था। उनको साउथ इंडियन नेम में अलग बोला गया बेसिकली, ठीक है, वैसे तो सेम ही है। और बहुत सारे ट्राइब्स वगैरह भी थी, जैसे तोडस, इरोडस, नागास, विंदार्स, तो इस तरीके से अलग अलग ट्राइब भी थी, ठीक है, संगम सोसाइटी में। अब देखते हैं जो वीमेन है उनकी पोजीशन किस तरीके से थी संगम पीरियड में, ठीक है। अ लोट ऑफ इंफॉर्मेशन, हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिली है संगम लिटरेचर से रिलेटेड, वीमेन की क्या सिचुएशन थी, ठीक है। तो वीमेन को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट थी, रिस्पेक्ट किया जाता था, वो आध्यात्मिक कार्य कर सकती थी, वो पोइम्स वगैरह लिख सकती थी। जैसे बहुत सारी जो वीमेन है नाम मेंशन किए गए हैं, जैसे कि अवियन करके एक वीमेन थी, निचले यार करके एक वीमेन थी, और क, कई पदिनियार करके एक वीमेन थी। मतलब वीमेन्स है वहाँ पर ये बताया गया बेसिकली जो वीमेन्स हैं वो भी पोइम वगैरह लिख सकती थी, ठीक है। वीमेन आर अलाउड, जो वो अपने पार्टनर है, लाइफ पार्टनर को चुन सकती थी, ठीक है। जो विडोज होती थी उनकी जो सिचुएशन थी वो मिजरेबल थी, बहुत बुरी थी, ये बताया गया। There is also a mention, बहुत मेंशन किया गया है जो सती प्रथा है वो क्या होती थी, सती प्रथा नॉर्मल थी, लेकिन जो हाई स्ट्रेटा होता था, मतलब कि जो अच्छी अब ऊंची कास्ट की जो औरतें होती थी उनके साथ सती प्रथा नहीं होती थी।
अब इकोनॉमिक सिचुएशन देखते हैं संगम पीरियड में किस तरीके से थी। देखो एग्रीकल्चर मेन ऑक्यूपेशन होता था क्योंकि उसी से रिवेन्यू होता था। हैंडीक्राफ्ट काम भी करते थे लोग, वहाँ पर वीविंग होता था, मेटल वर्क होता था, कारपेंटर, शिप बिल्डिंग होता था, ऑर्नामेंट्स बनाते थे, बीड स्टोन, इवोरी बनाया करते थे लोग, ठीक है। देर वर ग्रेट डिमांड, वहाँ पर जो क्या बहुत ज़्यादा डिमांड थी बहुत सारी चीज़ों की, जो कि इंटरनल और एक्सटर्नल ट्रेड भी होता था, मतलब इंडिया के अंदर ही ट्रेड हो रहा वो भी था और अदर कंट्रीज़ में भी सामान भेजा करते थे चोल चेर पांड्य, ठीक है। ये हाँ क्या है, बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट थे वहाँ पर, कॉटन और सिल्क क्लोथ बहुत ज़्यादा बड़ी मात्रा में बनते थे। और वही जो जैसे जो कैपिटल थी उरैयूर करके, वहाँ पर क्या होते थे, हाई डिमांड में कॉटन बनता था और अदर कंट्रीज जाया करता था, ठीक है। जी the port city of Puhar, जो पुहार जो सिटी है वो क्या करते थे, फॉरेन ट्रेड करा करते थे वहाँ पर, प्रीसियस जो गुड्स है वो एक जगह से दूसरी जगह जाया करता था पुहार पोर्ट से होते हुए, ठीक है। और क्या है जो टोडी मंसूरी कोरकाई, ये कुछ जगह है जहाँ पर कॉमर्शियल पोर्ट बंदरगाह, मतलब बहुत ज़्यादा बंदरगाहें थी वहाँ पर और अदर अदर कंट्रीज में ट्रेड हुआ करता था, ठीक है। मैनी गोल्ड एंड सिल्वर, उस समय में बहुत सारे गोल्ड एंड सिल्वर कॉइन भी रोमन एम्पायर लाइक ऑगस्टस, ये सारे बताया गया, बुक्स वगैरह में मेंशन किया गया कि अदर कंट्री में ट्रेड करते थे बेसिकली, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा सामान है वो दूसरी कंट्री जाया करता था, वो फाइबर हो सकता होता था, मसाले हो सकते थे, जिंजर कार्डम ये होता था, बहुत सारे इवोरी प्रोडक्ट प्रियल्स होते थे, प्रीसियस स्टोन है वो भी दूसरी कंट्री जाया करते थे, ठीक है। और बहुत सारे सामान इंडिया में भी आया करता था दूसरी कंट्री से, ठीक है। अब हमने देखा था कि रोमन एम्पायर के साथ वो ट्रेड करते थे, ऑगस्टस के नाम पर उन्होंने क्या बनवाया था, वहाँ पर टेंपल बनवाया था, तो आप ऐसे भी मेंशन कर सकते हो, ठीक है, इकोनॉमी में। अब हमारा किस प्रकार से जो संगम पीरियड इतना लॉन्ग पीरियड चला उसका एंड किस तरीके से होता है, जस्ट लाइक मैंने आपको पहले बताया एक ट्राइब होती है कालाबर्स, वो आती है तो इस तरीके से क्या होता है जो उनकी अहमियत होती है चोल चेर पांडव की वो कम होती जाती है और इस तरीके से संगम पीरियड डिक्लाइन हो जाता है, ठीक है। तो जो ये हमारा चैप्टर था ये छोटा सा था। If you like video then like share and subscribe my channel. यदि आपको इस चैप्टर के पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। Thank you for watching.